सभी मसीह भाई और बहनों को जय यीशु। हम परमेश्वर पिता, परमेश्वर पुत्र और परमेश्वर पवित्र आत्मा का धन्यवाद करते हैं इस दिन के लिए, इस समय के लिए और इस टाइम के लिए। मेरे मसीह भाई बहन, आज हम लोग जानेंगे कि हमारे जीवन के लिए सही धर्म कौन सा है और आज जिस धर्म की खोज में है वो धर्म सत्य क्या है, क्या इसके बारे में हमें सिखाता है, क्योंकि जो सत्य है वही हमें स्वतंत्र करेगा, हमारे जीवन में शांति लाएगा। क्या आज आप अपने जीवन की अशांति को दूर करना चाहते हैं? इसलिए एक ऐसे धर्म के बारे में आपका क्या विचार जो आपके लिए बिल्कुल सही हो, जो दोष रहित हो, जो किसी बात की मांग ना करे। हमारा ध्यान आकर्षित करने के लिए बहुत सारी आवाज़ें होड़ में रहती हैं और ये सांसारिक होड़ की आवाज़ें सत्य क्या है ये हमें सुनने नहीं देती। केवल यीशु ही परमेश्वर से अधिकार के साथ बात करता है, क्योंकि केवल यीशु ने ही मृत्यु पर विजय पाई है। कई आज तक अपनी कब्रों में दफन हैं, परंतु यीशु अपने स्वयं की सामर्थ्य से क्रूर रोमी क्रूस के ऊपर मरने के तीन दिन पश्चात कब्र में से बाहर निकल गया। कोई भी जिसके पास मृत्यु पर अधिकार हो हमारे ध्यान को आकर्षित करने के योग्य है, अर्थात हमें सत्य का मार्ग दिखाने के योग्य है। यीशु के जी उठने के समर्थन करने वाले प्रमाण हैं। पहला जी उठे मसीह के पाँच हजार से अधिक प्रत्यक्षदर्शी साक्षी थे। यह अत्यधिक चश्मदीद गवाही है। पाँच हजार से अधिक आवाज़ों को अनदेखा नहीं किया जा सकता है। यहाँ पर खाली पड़ी हुई कब्र का भी विषय है। यीशु के शत्रु बड़ी आसानी से जी उठने के बारे में सभी तरह की बातों पर उसके मृत सड़ रहे शरीर को प्रस्तुत करके रोक लगा सकते थे। यीशु मसीह के शत्रुओं के पास प्रस्तुत करने के लिए कोई मृत शरीर नहीं था। कब्र खाली पड़ी थी। क्या यीशु मसीह के शिष्यों ने उनके शरीर को चुरा लिया होगा? ऐसा नहीं था। ऐसी संभावना की रोकथाम के लिए यीशु की कब्र को हथियारों से लैस सैनिकों द्वारा भारी मात्रा में पहरा दिया जा रहा था। इस बात को ध्यान में रखते हुए कि उसके निकटतम अनुयायी उनके पकड़े जाने तथा क्रूस पर लटकाए जाने से डर के मारे भाग गए थे। यीशु ने मृत्यु पर अपने अधिकार को प्रमाणित किया, इसलिए वह जो कुछ कहता है उसे हमें सुनने की आवश्यकता है। हम वचन पढ़ेंगे मत्ती अध्याय ग्यारह उसका अट्ठाईस पद। लिखा है, हे सब परिश्रम करने वाले और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। यीशु मसीह इस वचन के द्वारा कह रहे हैं, हे सब परिश्रम करने वाले लोगों और आपके जीवन में जो दुख और मुसीबत है, सब लोग हमारे पास आओ और हम उस संकट और मुसीबत से आप सबको मैं छुड़ाऊंगा। एक कठोर संसार है और जीवन इसमें कठिन है।
हम में से अधिकांश अच्छे खासे लहूलुहान घायल और संघर्षरत हैं। हम इससे सहमत हैं, इसलिए आप क्या चाहते हैं, धर्म सुधार या केवल धर्म, एक जीवित उद्धारकर्ता को या मरे हुए? यदि आज आप क्षमा की खोज में हैं तो yeshu का वचन ही सच्चा धर्म है जो हमें सत्य का मार्ग बताता है। हम वचन पढ़ेंगे प्रेरितों के काम अध्याय दस उसका तिरालीस पद। सब नबी उसकी साक्षी देते हैं कि प्रत्येक जो उस पर विश्वास करता है उसके नाम के द्वारा पापों की क्षमा पाता है। इस वचन के द्वारा हमें यह पता चलता है कि जो नबी भविष्यवक्ता प्रभु यीशु मसीह की गवाही दे रहे हैं कि जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करता है, जो प्रभु यीशु मसीह को अपना मुक्तिदाता और उद्धारकर्ता मानता है, केवल प्रभु यीशु मसीह के नाम के द्वारा हर एक व्यक्ति पापों की क्षमा को प्राप्त कर सकता है। हम आगे और वचन पढ़ेंगे यूहन्ना अध्याय दस उसका दस पद लिखा है, चोर केवल चोरी करने, मार डालने और नष्ट करने आता है। मैं इसलिए आया हूँ कि वे जीवन पाएं और परिपूर्णता से पाएं। तो इस वचन के द्वारा हम लोग समझ सकते हैं प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं चोर का काम है केवल चोरी करना, वो अपने फायदे के लिए कुछ भी कर सकता है, आपकी जान भी ले सकता है। इसी प्रकार जो शैतान है उसका केवल काम है हमें परेशान करना और रोग और बीमारियां लाना, तरह तरह के बहुत से गलत काम हैं। और प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं कि मेरा कार्य इन सब कार्यों से अलग है, मैं इसलिए आया कि हर एक व्यक्ति को सत्यता का पाठ पढ़ाने के लिए आया, ताकि हर कोई मेरी इन बातों के द्वारा सत्य को समझे और अनंत काल की मृत्यु से बच जाए और अनंत काल का जीवन पाए। तो हम लोग इन सभी बातों से समझ सकते हैं कि हमारा धर्म हमारी जाति हमारे कार्यों से निश्चित नहीं किया जा सकता। हमारी धार्मिकता तब सामने आती है जब हम सत्यता पर चलते हैं और सत्य बोलते हैं। प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता। यदि आज आपके मन में धर्म को समझने की इच्छा है तो आप प्रभु यीशु मसीह के वचनों को पढ़ें। सभी मसीह भाई और बहनों को जय यीशु। हम परमेश्वर पिता, परमेश्वर पुत्र और परमेश्वर पवित्र आत्मा का धन्यवाद करते हैं इस दिन के लिए, इस समय के लिए और इस टाइम के लिए।